Hello students, so last lecture में हम लोगों ने matter क्या होता है उसके बारे में पढ़ा था, और इस लेक्चर में हम लोग एक अपना नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जो कि है is matter around us pure. क्या हमारे आसपास जो matter है वो pure है? सो pure मतलब क्या होता है? pure मतलब जिसमें कोई मिलावट ना हो। हम लोग जब भी दूध लेने जाते हैं तो हम लोग सबसे पहले पूछते हैं ये pure मिल्क है कि नहीं है। जब भी हम लोग घी लेने जाते हैं तो उससे पूछते हैं ये pure घी है या नहीं है। सो pure का मतलब क्या होता है? pure मतलब एक ऐसा सब्सटेंस जिसमें कोई भी मिलावट ना हो। आगे जा करके आप लोग को इस pure के बारे में अभी थोड़ी देर में और भी बहुत कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है। सो इस लेक्चर में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं? इस लेक्चर में सबसे पहले तो हम लोग pure सब्सटेंस पढ़ेंगे, types of pure सब्सटेंस यानी कि एलिमेंट्स और कंपाउंड्स वो पढ़ेंगे, और उसके बाद हम लोग mixture पढ़ेंगे, और mixture के भी दो टाइप है वो भी पढ़ेंगे, कौन से? होमोजीनियस mixture और हेट्रोजीनियस mixture, दोनों में अच्छे से डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। सो चलिए हम लोग अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, आ जाइए। सो देखिए ये पूरा फ्लो चार्ट आपको याद रखना है कि जो matter है उसको हम लोगों ने दो types में क्लासिफिकेशन किया है, कौन सा? pure सब्सटेंस और mixture, ठीक है। matter क्या होता है वो हम लोग पिछले लेक्चर में जान चुके हैं, और इसके तीन स्टेट होते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस, वो भी हम लोग जान चुके हैं। अब classification of matter के बारे आती है, यानी कि matter को कितने पार्ट्स में क्लासिफाई किया गया है। सो मेन टू पार्ट्स में क्लासिफाई किया गया है, कौन कौन से? पहला है pure सब्सटेंस और दूसरा है mixture, ठीक है। pure सब्सटेंस और mixture के बारे में भी जानेंगे, और फिर इस pure सब्सटेंस को फर्दर टू पार्ट्स में क्लासिफाई किया गया, एलिमेंट्स और कंपाउंड्स, ठीक है। और इस mixture को भी फर्दर टू पार्ट्स में, होमोजीनियस mixture, हेट्रोजीनियस mixture. इस mixture को आप लोग mixture सब्सटेंस भी बोल सकते हो। एक बात ध्यान देना, ये जो pure सब्सटेंस में ये जो element और compound है ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग को ये अच्छे से समझ आएगा तो केमिस्ट्री बहुत अलग ही लेवल की हो जाएगी, सही बोल रहा हूँ, ठीक है। सो element और compound बहुत अच्छे से समझने का ट्राई करना, ठीक है। बाकी होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस भी बहुत सारी जगह काम आएंगे। ये जो होमोजीनियस वर्ड है और जो हेट्रोजीनियस वर्ड है, वर्ड की बात कर रहा हूँ, ठीक है, mixture ही नहीं, होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस वर्ड है वो मैथ्स में भी बहुत सारी जगह यूज होते हैं, होमोजीनियस इक्वेशन, हेट्रोजीनियस इक्वेशन, वो सब, ठीक है। सो हम लोग को यहाँ पर केमिस्ट्री पढ़ना है। सो pure सब्सटेंस में क्या पढ़ना है? element, compound, और mixture में होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस। सो सबसे पहले classification of matter, matter के बारे में जानते हैं। matter बताओ क्या होता है, बताओ matter क्या होता है? Anything which have mass and occupies space. ऐसा कोई भी सब्सटेंस, कोई भी ऑब्जेक्ट जिसके पास क्या हो, मास हो और वो कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करता हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको matter बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? matter बोलते हैं। सो matter में सबसे पहले pure सब्सटेंस पढ़ना है, फिर उसके बाद mixture पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग अपना pure सब्सटेंस शुरू करते हैं।
सो, देखिए स्टूडेंट्स, pure सब्सटेंस, देखिए pure सब्सटेंस वही है जिसमें कोई मिलावट ना हो। आप लोग इसको पढ़ सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। अ होमोजीनियस मटेरियल, अब देखो होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस में तो बाद में डिफ्रेंशिएट करने वाले थे, लेकिन ये pure सब्सटेंस के नाम में ही यहाँ पर होमोजीनियस आ गया है। सो चलिए होमोजीनियस मतलब जान लेते हैं। होमोजीनियस मतलब क्या होता है? होमोजीनियस मतलब होता है सेम फेज सेम स्टेट, यानी कि होमो, देखो होमो मतलब क्या होता है? होमो मतलब होता है सेम, ठीक है, और ये जो जीनियस लिखा है, जीनियस, ठीक है, होमोजीनियस, सो जीनियस, ये जो जीनियस लिखा है, इस जीनियस का मतलब क्या होता है? सो इस जीनियस का मतलब होता है फेज, यहाँ पर लिख देता हूँ, इस जीनियस का मतलब होता है फेज, फेज मतलब स्टेट, वो सॉलिड लिक्विड गैस वही वाला स्टेट, बिल्कुल सही समझ रहे हो। सो होमो मतलब सेम, जीनियस मतलब phase, so same phase same state, यानी कि देखो a homogeneous material which contains particles of only one kind, मतलब एक होमोजी, ये जो pure सब्सटेंस है ये कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि सिर्फ एक काइंड के मटेरियल अपने अंदर रखते हैं, सिर्फ एक काइंड के मटेरियल अपने अंदर रखते हैं, and has a definite set of properties is called pure substance. ये होमोजीनियस वाला जो है इसमें भी कुछ देर में आ जाएंगे, जब हम लोग उसमें और उसमें होमोजीनियस में और और हेट्रोजीनियस में डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको ये और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। पहले ये समझ लो कि ये क्या है, एक होमोजीनियस मटेरियल है which contains particles of only one kind and has a definite set of properties. पहले इस वन काइंड का मतलब जान लेते हैं। वन काइंड का क्या मतलब होता है कि अगर वहां पर हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन सुने हो, ऑक्सीजन सुने हो, हाइड्रोजन ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड ये सब सुने हो, तो अगर वहां पर अगर वहां पर हाइड्रोजन है तो सिर्फ सारे हाइड्रोजन ही रहेंगे, ठीक है। अगर वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड है तो सारे सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ही रहने वाले हैं। वन काइंड का मतलब ये होता है कि वन काइंड मतलब देखो यहाँ पर अगर आयरन एग्जाम्पल में दिया है आयरन, अब देखो आयरन मतलब लोहा, सो यहाँ पर लोहा है तो मैंने बोला यहाँ पर इतना मेरे पास लोहा है, यानी कि उसमें पूरा लोहा ही रहेगा, फिर उसमें कहीं से पानी या कहीं से हवा वो सब नहीं आएगा, ठीक है। सो आयरन की बात की तो यहाँ पर सिर्फ एक काइंड का ही मटेरियल है ना, सिल्वर सिर्फ एक काइंड का ही मटेरियल है, गोल्ड सिर्फ एक काइंड का मटेरियल है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड, अब मैंने कार्बन डाइऑक्साइड जैसे ही बोला तो उस टाइम पे सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ही आने वाला है, फिर उस टाइम पे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, हीलियम वो सब नहीं आएगा। कार्बन डाइऑक्साइड बोला तो सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ही आएगा, ठीक है। वो होता है वन काइंड का मतलब। अब and has a definite set of properties, इसका मतलब क्या है, डिफाइनाइट सेट, उनकी जो प्रॉपर्टीज होती है वो निश्चित होती है, उनकी जो प्रॉपर्टीज होती है वो फिक्स होती है कि इसमें ये प्रॉपर्टी होने वाली है, उसमें वो प्रॉपर्टी। अब गोल्ड है तो गोल्ड की अपनी प्रॉपर्टी है कि वो चमकदार होता है, ठीक है, समझ रहे हो ना, ग्लिटर होता है। सो वो क्या होता है, उसकी एक अपनी प्रॉपर्टी है कि वो चमकदार होता है। फिर, फिर इसको आयरन को ले लो, आयरन की अपनी प्रॉपर्टी है कि वो हार्ड होता है, ठीक है। फिर सिल्वर की अपनी प्रॉपर्टी है, कार्बन डाइऑक्साइड की अपनी प्रॉपर्टी है, लेकिन इन सब की अलग-अलग प्रॉपर्टी तो होगी, लेकिन वो जो प्रॉपर्टी होगी वो डिफाइनाइट होगी, वो फिक्स होगी, वो कभी चेंज नहीं होगी, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि has a definite set of properties का क्या मतलब है, समझ में आया? अरे भैया अगर मान लो आप पानी लिए हो, ठंडा पानी लिए हो, तो पानी की एक ही प्रॉपर्टी होती है ना, कौन सी? प्यास को बुझाना बस। तो उसकी वो प्रॉपर्टी सेम ही रहेगी। ऐसा कभी नहीं होने वाला है कि मैं जितना ज़्यादा पानी पीते जाऊंगा उतना ज़्यादा मेरे को और प्यास लगती जाएगी, ऐसा नहीं होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि एच टू ओ जो है वो एक pure सब्सटेंस है, और pure सब्सटेंस का जो ये रहता है, प्रॉपर्टी रहता है, वो फिक्स रहता है, वो डिफाइनाइट रहता है, वो कभी भी चेंज नहीं होता है, ठीक है। ठीक है, आई होप आपको ये समझा होगा। अब देखो characteristics of a pure substance देख लें तो कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब क्या, उनकी कुछ खासियत है। क्या क्या खासियत है? A pure substance is a homogeneous in nature. ये जो होमोजीनियस इन नेचर का लिखा है ये आपको कुछ देर में बहुत जल्दी समझ जाएगा, बहुत अच्छे से समझ जाएगा। होमोजीनियस मतलब सेम स्टेट में रहेगा, सॉलिड तो सॉलिड, लिक्विड तो लिक्विड, गैस तो गैस, ऐसा। फिर सॉलिड और लिक्विड मिक्स नहीं होगा, वो है होमोजीनियस। सेकेंड वाला देखो, a pure substance has a definite set of properties. देखो जो, जो वहां पर लिखा था वही यहां पर लिखा है। These properties are different from the properties of other substance. यानी कि अगर जो प्रॉपर्टी आयरन की है, क्या वो प्रॉपर्टी गोल्ड की हो सकती है क्या? नहीं ना। जो प्रॉपर्टी आयरन की है वो गोल्ड की नहीं हो सकती, जो प्रॉपर्टी आयरन की है वो कार्बन डाइऑक्साइड की हो सकती है, नहीं हो सकती। यानी कि इसकी प्रॉपर्टी इन सबसे डिफरेंट है और फिक्स प्रॉपर्टी है। और कैसी प्रॉपर्टी है? फिक्स प्रॉपर्टी है। आई होप आपको ये समझा होगा कि फिक्स प्रॉपर्टी है, ठीक है। जैसे देखो थर्ड वाला देखो, the composition of a pure substance can not be altered by any physical method. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर हम लोगों ने कोई pure सब्सटेंस लिया है तो उस pure सब्सटेंस का, उस pure सब्सटेंस को हम लोग किसी भी Physical मेथड से अलग-अलग नहीं कर सकते। जैसे मान लो मैंने अभी कुछ देर पहले कहा था कि एच टू ओ क्या है, एच टू ओ एक pure सब्सटेंस है। हाँ, एच टू ओ एक pure सब्सटेंस है। अब इस एच टू ओ में हाइड्रोजन भी और ऑक्सीजन भी है। अब हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को आप लोग अलग-अलग कर सकते हो क्या? अरे पानी लिए हो, पानी में हाइड्रोजन है ऑक्सीजन है, मैंने चम्मच से <laughs> हाइड्रोजन को निकाल लिया, दूसरे चम्मच से ऑक्सीजन को निकाल लिया, ऐसा अलग-अलग मैं कर सकता हूँ? ऐसा अलग-अलग नहीं हो सकता है, ऐसा अलग-अलग नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? Physical मेथड से नहीं हो सकता भाई, Chemical मेथड से हो सकता है। Chemical मेथड से हम लोग उसमें इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे, इलेक्ट्रोलाइसिस कौन सी प्रोसेस है उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइसिस से ये एच अलग और ओ अलग हो सकता है, लेकिन किसी भी Physical मेथड से ये अलग नहीं हो सकता। बोलो ये समझ में आया कि pure सब्सटेंस क्या होता है? एक होमोजीनियस Mixture होता है, सॉरी एक होमोजीनियस मटेरियल होता है जिसके पास पार्टिकल्स ऑफ वन काइंड, सिर्फ एक काइंड के पार्टिकल्स रहते हैं और उनकी जो प्रॉपर्टीज रहती है वो डिफाइनाइट रहती है। उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं pure सब्सटेंस। ठीक है, और उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोगों ने देख लिए। अब चलिए, अभी देखो ये जो pure सब्सटेंस है इसको केमिकल बेस पे दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, केमिकल बेसिस पे। ठीक है, on the basis of chemical properties. कौन कौन से दो पार्ट में? एक तो element में और दूसरा compound में। अब element और compound में क्या डिफरेंस होता है, चलिए वो देख लेते हैं। सो, देखिए स्टूडेंट्स, अभी element के बारे में जानने वाले हैं। ठीक है, सो, किस बेसिस पर pure सब्सटेंस को element में, मतलब कि टू फर्दर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, सो उनके केमिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पर। सो सबसे पहले हम लोग element पढ़ेंगे। Element क्या है? A pure substance which can not be sub divided into two और more simpler substance by any chemical method is called an element. Simple सा समझना, सिंपल सा इसका मतलब ये है कि एक ऐसा सब्सटेंस जिसको हम लोग और ज्यादा उसके सिंपल सब्सटेंस में हम लोग उसको तोड़ नहीं सकते। जैसे मुझे बताओ, आप लोगों को इतना तो पता है ना कि मैंने वाटर लिया तो वाटर किस किस से बना है? एच टू ओ। बचपन से हम लोग याद करते आ रहे हैं वाटर का फॉर्मूला क्या होता है? एच टू ओ। इसका मतलब क्या है? वाटर किससे बना है? हाइड्रोजन से बना है और ऑक्सीजन से बना है। अब वाटर को हम लोगों को वाटर में हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को अलग-अलग करना है। अब हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को हम लोग अलग-अलग कर सकते हैं केमिकल मेथड से। सो हाइड्रोजन को अलग कर दिया और केम इसको ओ को, ऑक्सीजन को अलग कर दिया। अब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग-अलग तो हो गए, अब हाइड्रोजन को क्या मैं और अलग कर सकता हूँ? हाइड्रोजन को क्या मैं और अलग कर सकता हूँ? नहीं ना, हाइड्रोजन को उसके बाद मैं अलग नहीं कर सकता। एच टू ओ था, उसमें से मैंने एच को अलग और ओ को अलग कर दिया। अब उसके बाद भी क्या मैं हाइड्रोजन में से हाइड्रोजन को अलग करूंगा क्या? नहीं ना। तो वो जो हाइड्रोजन है वो अपना element है। मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर एच टू ओ लिख रहा हूँ, H, let me try the other marker, ठीक है। सो एच टू ओ लिख रहा हूँ। अभी एच टू ओ में एच को मैं अलग कर सकता हूँ और ओ को मैं अलग कर सकता हूँ। तो ये वाला एच टू ओ जो है वो element नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एच टू ओ में से मैं एच को अलग कर रहा हूँ और ओ को अलग कर रहा हूँ। लेकिन अभी इस एच में से मैं क्या कुछ और अलग कर सकता हूँ क्या? नहीं कर सकता ना। इस ओ में से मैं क्या कुछ और अलग कर सकता हूँ क्या? नहीं कर सकता। सो ये जो हाइड्रोजन है और ये जो ऑक्सीजन है, ये दोनों क्या है? ये दोनों element है, ठीक है। A pure substance which can not be divided, a pure सब्सटेंस तो है ही, which can not be sub divided into two और more simpler substances by any chemical method is called an element. एक ऐसा pure सब्सटेंस जिसको हम लोग टू और उससे ज्यादा सिंपलर सब्सटेंस में डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। अभी इन अदर वर्ड्स ये कुछ अलग वर्ड में जो कि वही लिखा है, an element is a definite, defined as the basic form of a matter that can not be chemically broken down into simpler substance, जिसको हम लोग सिंपलर सब्सटेंस में ब्रोकन डाउन नहीं कर सकते। जैसे अगर मैं पूछूं कि कार्बन डाइऑक्साइड, आप लोगों ने सुना है कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, सो सी ओ टू है। कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, सी ओ टू है, ठीक है, सी ओ टू है। अब इसमें से क्या मैं सी को और ओ को अलग-अलग कर सकता हूं? हाँ कर सकता हूं, लेकिन सी को और ओ को अलग-अलग करने के बाद क्या मैं इस सी को फर्दर अलग कर सकता हूं? फर्दर अलग कैसे करूंगा, इसमें तो कुछ मिलावट ही नहीं है। सो इसको अलग कैसे करूंगा? सो इसको अलग नहीं कर सकता। सो ये क-, कार्बन क्या है, ये अपना क्या है, ये element है, ये ऑक्सीजन क्या है, ये अपना क्या है, element है, ठीक है। एग्जाम्पल देख लो, हाइड्रोजन जिसको हम लोग एच से रिप्रेजेंट करते हैं, ऑक्सीजन जिसको ओ से, नाइट्रोजन जिसको एन से, कॉपर को सी यू से, सोडियम को एन ए से, क्लोरीन को सी एल से। अब इतने ही नहीं है, ई टी सी लिखा है। टोटल कितने element हैं? तो अभी तक प्रेजेंट टाइम तक जब तक आप लोग मुझसे ये पढ़ रहे हो तब तक टोटल 118 element की खोज की जा चुकी है। कितने? टोटल 118 element है अपने पूरे नेचर में, टोटल 118 element हैं, ठीक है, 118। अब 118 में से हम लोग को कुछ कुछ के नाम यहाँ पर ध्यान रखने, फिर आगे जाकर और, और पढ़ लेंगे। जैसे हाइड्रोजन हो गया तो उसका सिंबल एच होता है, ऑक्सीजन हो गया तो उसका सिंबल ओ होता है, नाइट्रोजन हो गया तो उसका सिंबल एन होता है। ये सब हम लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। ये वाला पढ़ो। अब सब्सटेंस से, a substance made up of the atoms with same atomic number is called an element. ये आप लोग को नहीं समझ आएगा क्योंकि सबसे पहले आपको एटम्स का मतलब जानना होगा। एटम्स क्या होते हैं, ये जो अगला चैप्टर है ना एटम एंड मॉलिक्यूल, उसमें हम लोग को यही पढ़ना है, पूरा एटम के बारे में ही पढ़ेंगे। सो उसमें आप लोग को ये कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। अब देखो फिजिक्स के ले लो चाहे केमिस्ट्री के ले लो, कोई भी चैप्टर एक अकेला नहीं हो सकता। एक अकेले चैप्टर को पढ़कर आप लोग उस चैप्टर की पूरी बात नहीं समझ सकते। ऐसा इसलिए क्योंकि जितने भी फिजिक्स के ले लो चाहे किसी भी सब्जेक्ट के ले लो, चैप्टर इंटरलिंक्ड होते हैं, एक है वो दूसरे से लिंक होता है। सो पहले को दूसरे को तीनों को जितने रहेंगे उन सारों को समझोगे तब आप लोगों को कुछ बात समझेगा, ठीक है। सो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आगे के जो दो नेक्स्ट चैप्टर हैं वो भी आप लोग पढ़ना, तभी आप लोगों को ये चारों चैप्टर एक साथ समझ में आएंगे केमिस्ट्री के, समझ रहे हो। ऐसे एक एक करके पढ़ोगे तो नहीं समझेगा। देखो यहाँ पर अभी एटम्स की बात कर ली तो एटम्स का मतलब भी आप लोग नहीं जानते हो, तो ये मैं नेक्स्ट लेक्चर में इसको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। ये वाला जब हम लोग एटम वाला चैप्टर शुरू करेंगे, ये वाला उसमें ध्यान रखना कि इसमें एटॉमिक, एटॉमिक नंबर भी जानना है। फिर भी मैं आप लोग को बता देता हूँ एटम क्या होता है, बताओ। Element का ही सबसे छोटा पार्ट एटम होता है।
ठीक है, बाकी इसके बारे में और जान लेंगे। ठीक है, बाकी ये पूरा ऐसा नहीं है कि मैं इसके बारे में अभी दो मिनट में बोल दूं तो दो मिनट में एटम खत्म, ये पूरा अपना एक स्टडी है, बहुत बड़ा है। ठीक है, सो element, element समझ में आया क्या? Element समझ में आया, जिसको हम लोग और सिंपलर सब्सटेंस में डिवाइड नहीं कर सकते। जैसे मैं आप लोगों को और एग्जांपल देता हूँ, जैसे आप लोगों ने शुगर का फॉर्मूला सुना होगा C twelve H twenty two O eleven. तो मुझे बताओ इसमें टोटल कितने element हैं? टोटल कितने element हैं? टोटल तीन element है। कौन कौन से? कार्बन है, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। अब अगर इसमें से मेरे को कार्बन को अलग करना है कर सकता हूँ, हाइड्रोजन को अलग करना है कर सकता हूँ, ऑक्सीजन को अलग करना है कर सकता हूँ। तो उसके बाद क्या मैंने कार्बन को, हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को अलग अलग करने के बाद फिर से मैं क्या मैं कार्बन को अलग अलग कर सकता हूँ क्या? नहीं ना। फिर उसके बाद उससे सिंपल सब्सटेंस कोई हो ही नहीं सकता। इससे सिंपल, अब इनको मैं तीनों को अलग अलग कर दूंगा तो उससे सिंपल सब्सटेंस तो कोई हो ही नहीं सकता। सो जो कार्बन है, हाइड्रोजन है, जो ऑक्सीजन है, वो क्या है? वो element है। ठीक है, वो क्या है? वो element है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब element के कुछ types भी होते हैं Physical, Physical प्रॉपर्टीज के ऊपर, वो हम लोग देख लेते हैं। ठीक है, सो देखिए students, on the basis of physical states, physical states कौन कौन सी होती है? Matter के तीन Physical स्टेट्स होती है, सॉलिड, लिक्विड, गैस। ठीक है, all elements can be classified into three groups. यही एलिमेंट्स के वो तीन टाइप है। ठीक है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, किस बेसिस पर? Physical स्टेट्स के बेसिस पर, बेसिस पर। अब देखो ये सॉलिड, लिक्विड, गैस तो हम लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ा था। अब ये इस लेक्चर में क्या लेने आ गया? ये इस लेक्चर में यही बताने आ गया कि फिजिक्स के, चाहे केमिस्ट्री के, चाहे मैथ्स के, कोई भी कोई भी सब्जेक्ट हो, उसके सारे चैप्टर इंटरलिंक्ड होते हैं। एक चैप्टर पढ़ोगे तो दूसरा भी पढ़ना पड़ेगा, दूसरा सो तीसरा भी। मैं हिस्ट्री की बात नहीं कर रहा, ठीक है, हिस्ट्री ज्योग्राफी की बात नहीं कर रहा, मैं Science की और मैथ्स की बात कर रहा हूँ। उनके जो चैप्टर होते हैं वो इंटरलिंक्ड होते हैं, ये आएगा तो वो आएगा, वो आएगा तो ये आएगा। ठीक है, सो सॉलिड, सॉलिड हम लोग जानते हैं ना, जिसके जो एटम्स होते हैं, मतलब जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत पास पास होते हैं, लिक्विड थोड़े दूर दूर, गैसेस बहुत दूर दूर। सो सॉलिड ये element तीन, तीन पार्ट्स में क्लासिफाई हो गए, सॉलिड, लिक्विड, गैस। अब सॉलिड कौन कौन से element होते हैं? सो सबसे पहले तो अपना Fe होता है, Fe यानी कि फेरस, ठीक है, लोहा, उसको मैं इससे लिख देता हूँ, ये क्या है? फेरस। फेरस मतलब लोहा, ठीक है। और कौन सा होता है? Zn होता है, जिंक, जिंक भी एक मटेरियल ही होता है, ठीक है, बहुत सारी जगह इसका यूज किया जाता है। और कौन सा होता है? लेड होता है, Pb, लेड, शीशा, शीशा सुने हो, ठीक है। सो वो भी ये तो फेरस है, जिंक है, Pb है, ठीक है, एल्यूमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, ये सब क्या होते हैं? ये सब सॉलिड होते हैं। क्या होते हैं? सॉलिड होते हैं। लिक्विड कौन कौन से होते हैं? सो लिक्विड होते हैं अपने ब्रोमीन, ठीक है, और कौन सा होता है लिक्विड? अपना मर्क्यूरी, मर्क्यूरी सुने हो ना, पारा जो थर्मामीटर में रहता है, सो उसको भी लिख लो, मर्क्यूरी। ठीक है, आई होप आपको ये दिख रहा तो होगा। हाँ, मर्क्यूरी। गैसेस कौन कौन सी गैसेस होती हैं बताओ भैया, कौन कौन सी? भैया हाइड्रोजन होती है, फिर ऑक्सीजन होती है, कार्बन डाइऑक्साइड भी बोलोगे? हाँ कार्बन डाइऑक्साइड बोलो, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो element नहीं है, वो compound है। compound कैसे वो भी कुछ देर में देखेंगे। फिर नाइट्रोजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, आर्गन, इन सब के सिंबल भी ध्यान रखो। हाँ, हाइड्रोजन का जो है एच है, ऑक्सीजन का ओ है, नाइट्रोजन का एन है, आर्गन का ए आर है। ठीक है, अब देखो इसमें मैंने आपको सिर्फ एग्जांपल दिया है कि सॉलिड कौन कौन से element हैं, लिक्विड कौन कौन से element है, गैसेस कौन कौन से element है। बाकी सॉलिड लिक्विड गैस की प्रॉपर्टी तो आप लोग जानते ही हो। ठीक है, बस इसको ये ध्यान रखना कि कौन कौन से जो है, थोड़े बहुत एग्जाम्पल, दो चार एग्जाम्पल भी ध्यान रखोगे हो जाएगा। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि classification of elements physical states पर कैसे गया। अभी element जो है वो और तीन पार्ट्स में क्लासीफाई किए गए हैं, कौन कौन से, जो कि आप लोग पढ़ चुके हो, metals, non metals and metalloids. ये देखिए, ये जो मेटल्स, नॉन मेटल्स, मेटलॉइड्स, ये जो है ये आप लोग बचपन से सुनते आ रहे हो, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। ठीक है, सो सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि हम लोग किसी एक प्रॉपर्टी के बेसिस पर ये फिक्स नहीं कर सकते कि वो मेटल है कि नॉन मेटल है कि मेटलॉइड है। उसके लिए हम लोग को कुछ प्रॉपर्टीज ध्यान रखनी पड़ती है, जिनमें सबसे पहले प्रॉपर्टी आती है मालिएबल। मालिएबल का मतलब क्या होता है? मालिएबल का मतलब है तो ये होता है कि उसको पीट पीट के एक पतरे की तरह, शीट की तरह कन्वर्ट कर दो। ठीक है, शीट की तरह कन्वर्ट कर दो। जैसे आप लोगों ने, आ, पतरा देखा होगा, शीट देखो पतरा, अरे पहले के जो घर होते थे उनमें ऐसे ये दीवारें नहीं हुआ करते थे ऊपर, ठीक है, ऊपर ये नहीं हुआ करते थे, ऊपर वो पतरे हुआ करते थे। वो पतरे कैसे बनते थे? वो पतरे फेरस से बनते थे। वो फेरस को हम लोग कैसे बनाते थे? सो फेरस जो भी होता था उसको हम लोग फोर्स लगा लगा करके, फोर्स लगा लगा करके उसको हम लोग एक शीट में कन्वर्ट करते थे। ठीक है, सो वही जो प्रॉपर्टी है कि a property to convert into a sheet is called malleable. ठीक है, इज कॉल्ड मालिएबिलिटी। ठीक है, सो जो मेटल्स होते हैं वो मेलिएबल होते हैं। सो मेटल्स आर मेलिएबल। समझ में आया? कौन कौन से हो सकते हैं? सो अपना फेरस हो सकता है, सबसे पहले तो वही आता है। ठीक है, डक्टाइल, डक्टाइल कौन सी प्रॉपर्टी है? डक्टाइल वो प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी में क्या होता है? इस प्रॉपर्टी में ये होता है कि अगर हम लोगों ने कोई element लिया है, उस element को मार मार करके, पीट पीट करके उसका हम लोग शेप कैसे कर देंगे? उसका शेप हम लोग थिन वायर जैसा कर देंगे। किसके जैसा कर देंगे? थिन वायर के जैसा कर देंगे, थिन वायर के जैसा। ठीक है, सो थिन वायर के जैसा कॉपर, एल्यूमिनियम, ठीक है। सोनरस, सोनरस क्या होता है? एक ऐसा element जिसको मारने पर हम लोग को कुछ आवाज़ सुनाई दे, कुछ सुनाई दे, ठीक है। अब सुनाई दे का क्या मतलब है? जैसे आप लोगों ने अपने स्कूल में लगी वो बेल देखी होगी, जो बेल को हम लोग ऐसे बजाते रहते हैं, बजाते रहते हैं, बजाते रहते हैं, तो वो कॉपर की बनी होती है, कहीं कहीं पर फेरस की बनी होती है, ठीक है। सो वो सोनरस होता है। सोनरस मतलब क्या? साउंड सुनाई देना। क्या देना? साउंड सुनाई देना। सो यहाँ पर आप लोग एग्जाम्पल क्या लिख सकते हो? कॉपर लिख सकते हो, फेरस लिख सकते हो, ठीक है। फेरस लिख देता हूँ मैं, चलो। लेस्ट्रस, लेस्ट्रस का मतलब क्या होता है? शाइन, शाइन करना। ऐसा कौन सा है जो शाइन करता है? गोल्ड, ए जी तो सिल्वर होता है, ए यू, ए यू हो गया, ए यू मतलब गोल्ड और A G silver. Good conductors of heat and electricity, heat and electricity के गुड कंडक्टर्स होते हैं, कहीं कहीं एक्सेप्शन भी है, सो एक्सेप्शन पर मत जाना इस टाइम पे, सिर्फ ये ध्यान रखो कि good conductor of heat and electricity. अरे भैया गुड कंडक्टर हो ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, इसीलिए तो कॉपर में हम लोग वायर, ये जो वायर्स बने हुए होते हैं वो कॉपर के बने होते हैं, तभी तो उनमें से इलेक्ट्रिसिटी पास करती है। सो उसका एग्जाम्पल क्या हो गया? कॉपर हो गया, ठीक है। सो मेटल्स के ये कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, किसी एक बेसिस पर देखकर मत बोलना कि ये मेटल है वो नॉन मेटल है, ऐसा मत बोलना, ये सारे प्रॉपर्टीज होने चाहिए। अब कहीं कहीं पर ये जो बोलते हैं एक्सेप्शन भी हो सकते हैं। जैसे एक और प्रॉपर्टी आप लिख सकते हो कि solids are always, sorry metals are always solid hard in nature, ठीक है। ये कौन सा ब्रिटल इन नेचर, यहाँ पर हार्ड लिख देता हूँ, हार्ड, और ये कौन सा ब्रिटल इन नेचर, कौन है अपने, अपने नॉन मेटल्स हैं, ठीक है। सो सबसे पहला नॉट मालिएबल, नॉट डक्टाइल, इसका मतलब क्या, हम लोग उनको मार मार के पतरे जैसा शीट में कन्वर्ट नहीं कर सकते और थिन वायर में कन्वर्ट नहीं कर सकते। कार्बन देखे हो, कार्बन तो कार्बन देखो, कार्बन कोयला, कोयला तो देखे होगे ना। सो कोयलों को मार मार के क्या आप लोग उसको शीट बना सकते हो क्या, उसको वायर बना सकते हो? नहीं बना सकते हो। सो सेम यहाँ पर आप लोग इसका पूरे का एग्जाम्पल लिख सकते हो, सी कार्बन, कार्बन इसका एग्जाम्पल है, अच्छा खासा एग्जाम्पल है। फिर नॉट सोनरस, यानी कि इनका जो साउंड है वो साउंड भी हम लोग को इनसे नहीं आएगा, ठीक है। जैसे कि लकड़ी हो गया, वो सब एग्जाम्पल जो किसमें आएंगे वो सब नॉन मेटल्स होते हैं। नॉट लेस्ट्रस, कभी कार्बन को देखे हो चमकता हुआ? हाँ वो देखे हो नहीं ना। सो कुछ कुछ एक्सेप्शन होते हैं वो मैं मानता हूँ, ठीक है, लेकिन नॉन मेटल्स की ये प्रॉपर्टी होती है। इसका same opposite, bad conductor of heat and electricity, ज़्यादातर पाया जाने वाला हमारा नॉन मेटल कार्बन ही है, इन सबका एग्जाम्पल, ठीक है। मेटलॉइड क्या होता है? Metalloid metal plus non metal से मिलकर बना हुआ होता है, यानी कि इसमें metal elements having properties that intermediate between metals and non metals. एक ऐसे कुछ सब्सटेंस होते हैं, ऐसे कुछ एलिमेंट्स होते हैं जिनमें मेटल की प्रॉपर्टी भी होती है, नॉन मेटल की भी प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। सो जब टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो ये मेट-, मेटल की तरह बिहेव करते हैं और टेम्परेचर कम होगा तो नॉन मेटल की तरह बिहेव करते हैं। सो इनका बिहेवियर टेम्परेचर पर डिपेंड रहता है। टेम्परेचर ज़्यादा तो मेटल बन गए, टेम्परेचर कम तो नॉन मेटल बन गए। सो उनको क्या बोलते हैं? उनको मेटलॉइड बोलते हैं।
उनको क्या बोलते हैं? उनको मेटलॉइड बोलते हैं। इसके कौन कौन से एग्जाम्पल हैं? सिलिकॉन हो गया, बोरोन हो गया, आर्सेनिक हो गया, ठीक है। सिलिकॉन, सिलिकॉन को किससे बताते हैं? एस आई से बताते हैं। बोरोन को बी से बताते हैं। आर्सेनिक को ए आर से तो आर्गन को बताते हैं, आर्सेनिक को ए एस, ए एस से बताते हैं शायद, ठीक है। एक बार मैं कंफर्म कर लूँगा ये आर्सेनिक। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। बोलिए कि मेटलॉइड्स, मेटल्स क्या होते हैं, नॉन मेटल्स क्या होते हैं और मेटलॉइड्स क्या होते हैं, समझ में आया? बोलो, समझ में आया कि मेटल्स, नॉन मेटल्स और, और मेटलॉइड्स क्या होते हैं? बस इसमें इतना ही है, ये आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हो, इसको याद ही रखना है। सो, चलिए अभी हम लोग कंपाउंड्स क्या होता है वो देख लेते हैं। देखिए आर्सेनिक को ए एस से बताते हैं, अभी कुछ देर पहले मैं भी थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, लेकिन चलेगा। आर्गन को ए आर से बताते हैं और आर्सेनिक को किससे बताते हैं? ए एस से बताते हैं। चलिए अभी हम लोग compound अपना देख लेते हैं, compound क्या होता है। चलिए अभी compound पढ़ते हैं और compound में और element में क्या डिस्टिंग्विश होता है, उनका जो, जो भी डाउट है वो क्लियर करते हैं, ठीक है। compound इस तरीके से पढ़ना, पढ़ाऊंगा आप लोगों को कि आप लोग को इसमें कोई डाउट नहीं रहेगा, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा compound क्या है। A compound is a substance made up of two or more elements chemically combined in a fixed proportion by mass. इसका क्या मतलब है? इसका बहुत बड़ा मतलब लिख दिया है मैंने यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर टोटल दो लाइनें लिखी हैं, उन दो लाइनों का मतलब ध्यान से, ध्यान से समझना। A compound is a substance, compound एक सब्सटेंस है, ये तो हम लोग को भी पता चल गया। Made up of two और more elements, made up of two और मोर एलिमेंट्स, यानी कि ये दो या दो से ज्यादा element से बना हुआ होता है। अगर एक element है तो वो compound नहीं हो सकता, वो बात ध्यान देना। अगर एक element बोला है तो वो compound नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इसके डेफिनेशन में कम से कम दो element होंगे या दो से ज्यादा element होंगे और वो केमिकली कंबाइन करेंगे, फिजिकली नहीं, केमिकली कंबाइन करेंगे, तो जो बनेगा उसको बोलेंगे compound. जैसे, जैसे हम लोगों ने लिया हाइड्रोजन और हम लोगों ने लिया ऑक्सीजन और मिला के बना दिया वाटर एच टू ओ। अब देखो इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पर टू लगाना चाहिए। ये बैलेंस, बैलेंस वाला जो है ये आप लोग टेंथ में सीख जाओगे, बैलेंसिंग द इक्वेशन वो टेंथ में है, ठीक है, इसलिए इस टाइम पे वो बैलेंसिंग वैलेंसिंग जाने दो, मैं यहाँ पर सिंपल सा टू लिख देता हूँ। मैंने उसको बैलेंस करके लिखा है, ये बैलेंस वैलेंस जाने दो। आप लोग इस टाइम पे सिर्फ इतना समझो कि हम लोगों ने हाइड्रोजन लिया और ऑक्सीजन लिया और क्या बना दिया, पानी बना दिया। समझ में आ रहा है? सो हाइड्रोजन क्या लिया हम लोगों ने, हाइड्रोजन element लिया। ऑक्सीजन क्या लिया हम लोगों ने, ऑक्सीजन element लिया। और जब हम लोगों ने दो element को कंबाइन कर दिया तो हम लोग को क्या मिल गया, हम लोग को compound मिल गया। बोलो समझ में आया? Element plus element is equal to compound. अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे one plus one is equal to two होता है, two plus two is equal to four होता है। सेम वैसे element plus element is equal to compound होता है, इसको ध्यान रख लो।
E plus E two E मत बोलना, वो सी हो गया। कैसे? Element प्लस element compound हो गया। समझ में आया कि हम लोग दो या दो से ज्यादा element को जब मिला देंगे तो जो हम लोग को नया प्रोडक्ट मिलेगा वो क्या होगा? वो होगा compound. अब जरूरी नहीं है कि मैंने दो element लिए तो सिर्फ दो ही हो। अच्छा, आप लोग मेरे को शुगर का फॉर्मूला बताओ। सो शुगर का फॉर्मूला हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, कौन क्या होता है? C twelve H twenty two O eleven. मैं पूछूंगा इसमें कितने element हैं? तीन element, तीन element है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। सो ये किससे किससे बने होंगे? ये किससे किससे बने होंगे? ये कार्बन से बने होंगे, हाइड्रोजन से बने होंगे और ऑक्सीजन से बने होंगे। अभी उसको बैलेंस हम लोग कर लेंगे, इधर ट्वेल्व लगा के उधर ट्वेंटी टू लगा के, वो हम लोग बाद में कर लेंगे, ठीक है। अभी आपको उसका काम नहीं है कि उसको बैलेंस किस करना है। इस टाइम पे सिर्फ इतना समझो, एक element लिया, दूसरा element लिया और तीसरा element लिया, इन तीन element को मिला करके एक नया प्रोडक्ट बन गया, उसको हम लोगों ने क्या बोला? इसको बोला compound. ये क्या है? ये है compound. अब ऐसा भी मत समझना कि हम लोगों ने कार्बन लिया, हाइड्रोजन लिया और ऑक्सीजन लिया, तीनों को मिक्स कर दिया, चलो बन गया शुगर। हम लोगों ने हाइड्रोजन लिया, ऑक्सीजन लिया, दोनों को मिक्स कर दिया, बन गया वाटर। ऐसा नहीं है, उन दोनों का जो प्रोपोर्शन होता है वो फिक्स होता है, फिक्स प्रोपोर्शन में कंबाइन करेंगे। देखो in fixed proportion by mass, और वो भी जो फिक्स प्रोपोर्शन होगा वो हम लोग बाय मास के थ्रू लेंगे। हम लोग उनके एटम के थ्रू भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मास के थ्रू बात हुई है, ठीक है। सो देखो अभी एच टू ओ लिया, एच टू ओ बन तो गया, इसमें आप लोगों को यह बताना है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का मास प्रोपोर्शन कितना है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का मास प्रोपोर्शन कितना है। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का मास प्रोपोर्शन कितना है? सो आप लोगों को हाइड्रोजन का एक एटम का मास पता है, हाइड्रोजन के एक एटम का मास एक ही होता है, एक यू, ठीक है। सो दो एटम तो दो यू हो गया इस टू, प्रोपोर्शन के लिए इस टू। ऑक्सीजन के एक एटम का मास सिक्सटीन होता है, so two is to sixteen, two is to sixteen क्या होगा, जब मैं टू से डिवाइड कर दूंगा सो वन इज टू एट आ जाएगा। सो वन इज टू एट क्या आ गया, वन इज टू एट इस एच टू ओ का प्रोपोर्शन आ गया कि हाइड्रोजन जो होना चाहिए वो एक होना चाहिए और ऑक्सीजन जो होना चाहिए वो आठ होना चाहिए। इस प्रोपोर्शन में जब वो मिलेंगे बाय मास, मास वो ध्यान देना, मास, ठीक है, इस प्रोपोर्शन में जब वो मिलेंगे तभी पानी बनेगा। अगर ये proportion one is to nine भी कर दिया आप लोगों ने तो भी वाटर नहीं बनेगा। अगर ये proportion one is to eight point zero zero one भी कर दिया तो भी ऑक्सी ये जो पानी है वो नहीं बनने वाला है, वो ध्यान देना। उनका जो प्रोपोर्शन होता है वो फिक्स होता है कि इसी प्रोपोर्शन में जब हम लोग हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को कंबाइन करेंगे तो हम लोग को वाटर मिलेगा। अब देखो ये सोडियम क्लोराइड क्या है, ये सोडियम क्लोराइड वही है, खाने में न-, नमक कम है तो जो नमक कम है वो नमक हम लोग जो डालते हैं वही है सोडियम क्लोराइड, ठीक है। वो क्या है, वो है सोडियम क्लोराइड। उसका फॉर्मूला ध्यान रखना एन ए सी एल, इसमें सोडियम एक एटम है और सी एल दूसरा एटम है। ऐसा मत बोलना कि एन नाइट्रोजन हो गया, ए कुछ और ही है, सी कार्बन हो गया, एल कुछ और ही है, ऐसा नहीं है। ये एन ए पूरा एक साथ है, और ये सी एल पूरा एक साथ है, ठीक है, एन ए पूरा एक साथ है, सी एल पूरा एक साथ है। इसमें कितने element है? दो, एक सोडियम और एक क्लोरीन। वाटर कितने element है? दो, एक हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन। कार्बन डाइऑक्साइड कितने element है? दो, कार्बन और ऑक्सीजन। लाइमस्टोन कितने element है? तीन, कौन कौन से? ये सी ए मतलब कैल्शियम, सी मतलब कार्बन और ओ मतलब ऑक्सीजन। इनका एक बात ध्यान रखना है कि इनका जो प्रोपोर्शन होता है वो फिक्स होता है। जब भी हम लोग को पानी बनाना है तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो प्रोपोर्शन है वो मास के थ्रू कितना होना चाहिए? वन इज टू एट होना चाहिए। वन इज टू से जीरो थोड़ा सा भी पॉइंट में भी आगे पीछे नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये जो वाटर है वो नहीं बन पाएगा। समझ में आया कि compound क्या होता है? बोलो, समझ में आया? कुछ नहीं है, element लिया, element समझ गए थे ना कि जिसको हम लोग और ज्यादा सिंपल सब्सटेंस में ब्रॉक नहीं कर सकते, ब्रोकन डाउन नहीं कर सकते, सो वो क्या हो गया? वो element हो गया। Element हम लोग को याद रखने कितने 118 हैं, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ठीक है, फास्फोरस, फ्लोरीन, वो सब क्या है? वो सब अपने element है। अब जब हम दो या दो से ज्यादा element को कंबाइन कर देंगे केमिकली तो वो क्या बन जाएंगे? वो compound बन जाएंगे, ठीक है, वो क्या बन जाएंगे? वो compound बन जाएंगे। इसको सिंपल इसमें ऐसा भी लिख सकते हो, a compound is a, a compound is a combination of elements, ठीक है, इन अ फिक्स्ड प्रोपोर्शन। ये फिक्स्ड प्रोपोर्शन लिखना जरूरी है, समझ गए? एक बात और ध्यान देना, एक बात और क्या ध्यान देना, जब भी दो या दो से ज्यादा element कंबाइन होते हैं तो उनकी जो प्रॉपर्टीज रहती हैं केमिकली वो पूरी तरीके से चेंज हो जाती हैं, पूरे तरीके से चेंज हो जाती है। ये क्या हो रहा है तो देखो ये मैं बताता हूँ ये क्या हो रहा है। पूरे तरीके से उनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो चेंज हो जाती है। कैसे हो जाती है वो यहाँ पर देखो, ये O2 लिखा हुआ है, हाँ लिखा हुआ है। मुझे बताओ हाइड्रोजन कैसा होता है? हाइड्रोजन कैसा होता है? कंबस्टिबल होता है ना, कंबस्टिबल होता है। ऑक्सीजन कैसा होता है? ये जलने में सहायता करता है, इसको भी हम लोग कंबस्टिबल लिख सकते हैं। ये भी कैसा होता है? कंबस्टिबल होता है। लेकिन थोड़ा इस कंबस्टिबल, कंबस्टिबल होता है, लेकिन वाटर कंबस्टिबल होता है क्या? वाटर तो आग बुझाता है ना, आग लगाता नहीं है। सो ये कैसा होता है? ये कूल होता है, ये ठंडा होता है। सो हम लोगों ने गर्म चीज को लिया, गर्म चीज को लिया, लेकिन उनसे जो नई चीज बनाई वो गर्म नहीं बनी, वो ठंडी बन गई। यही है फिजिक्स, ये सॉरी केमिस्ट्री का जादू, कि केमिकली हम लोगों ने दो element को लिया तो उनके जो पहले से जो उनकी केमिकल प्रॉपर्टी थी वो पूरे तरीके से चेंज हो गई, वो पूरे तरीके से क्या हो गई, पूरे तरीके से चेंज हो गई। ये, ये भी कंबस्टिबल है, ये भी कंबस्टिबल है, लेकिन जब हम लोगों ने, हम लोगों ने दोनों को कंबाइन किया तो जो हम लोग को मिला वो कंबस्टिबल नहीं मिला, वो हम लोग को ठंडा मिला।
समझ में आया? जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, कार, कार्बन डाइऑक्साइड में सिर्फ कार्बन को लोगे तो कार्बन के अलग-अलग Physical स्टेट्स होते हैं, वो अलग-अलग types में पाए जाते हैं। सो कार्बन को ले और ऑक्सीजन को ले तो उनकी जो प्रॉपर्टी होगी वो पूरे तरीके से चेंज हो जाएगी। यानी कि अब इस एच टू ओ की प्रॉपर्टी ना ही तो इसके जैसी होगी और ना ही इसके जैसी होगी। समझ में आया? ये ध्यान रखना, जब भी दो एलिमेंट्स कंबाइन होकर एक compound फॉर्म करते हैं तो वो जो compound बनता है उसकी प्रॉपर्टी पूरे तरीके से चेंज हो जाती है। ठीक है, उसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है। तो ये ध्यान रखना, ये किसका फॉर्मूला है? ये शुगर का है। आई होप आपको ये compound समझ में आया होगा। बोलो compound समझ में आया कि compound क्या होता है? दो element को लिया, कंबाइन कर दिया, जो नया हम लोग को सब्सटेंस मिला वो क्या बना? वो बना हम लोग का compound. एक बात ध्यान रखना, ये compound को हम लोग सिंपलर सब्सटेंस में डिवाइड कर सकते हैं। हम लोग element को सिंपलर सब्सटेंस में डिवाइड नहीं कर सकते थे, लेकिन इस compound को हम लोग सिंपलर सब्सटेंस में डिवाइड कर सकते हैं। NaCl है, सो Na को अलग, Cl को अलग कर सकते हैं। H2 है, H को अलग, O को अलग कर सकते हैं। O, CO2 है, C को अलग, O को अलग कर सकते हैं। CaCO3 है, Ca को अलग, C को अलग, O को अलग कर सकते हैं। C twelve H twenty two O eleven है, C को अलग, H को अलग, O को अलग कर सकते हैं, लेकिन element को अलग अलग नहीं कर सकते। Element को सिंपलर सब्सटेंस में ब्रोकन डाउन नहीं कर सकते। आई होप आपको element और compound क्या होता है बहुत अच्छे से समझा होगा। चलिए अभी हम लोग mixture पढ़ लेते हैं। Mixture होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस से पहले ये जानना जरूरी है कि mixture क्या होता है। Mixture क्या होता है? किसी एक चीज को लो, किसी दूसरे चीज को लो, दोनों को कंबाइन कर दो किसी भी रेशियो में। यहाँ पर फिक्स्ड प्रोपोर्शन की जरूरत नहीं है। यहाँ पर देखो, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि फिक्स्ड, मतलब देखो, आ, जरा दो मिनट रुकना सिर्फ। हाँ, सो देखो, when two or more substances combines in any proportion, किसी भी प्रोपोर्शन में, फिक्स नहीं है कि उनका फिक्स हो। जैसे हम लोग उनको compound, compound बनाना था तो उसका फिक्स था कि वन इज टू एटी ही होना चाहिए, उसका जो रेशियो है मास रेशियो। लेकिन वहां पर इसका, इसका ऐसा कुछ फिक्स ही नहीं, एनी, एनी, एनी प्रोपोर्शन, किसी भी प्रोपोर्शन में चलेगा। जैसे नींबू पानी बनाना रहता है तो हम लोग नींबू कुछ कितना भी ले लो, वाटर कितना भी ले लो, शुगर कितना भी ले लो, उसमें सॉल्ट कितना भी ले लो, कितना भी चलेगा। सो सेम वो क्या होगा, mixture होगा। भेल खाए हो, भेल खाए तो उसमें किसी भी प्रोपोर्शन में किसी को भी मिला देते हैं, सो वो भी क्या है, वो भी mixture है, ठीक है। सो वो भी क्या है, वो भी mixture है। आसपास बहुत सारे mixture होते हैं। हम लोगों ने किसी भी एक चीज़ को लिया, किसी दूसरे चीज़ को लिया, दोनों को कंबाइन कर दिया, जो नया प्रोडक्ट बना वो प्रोडक्ट क्या है, वो mixture है। वो क्या है, वो mixture. इसके बहुत सारे एग्जाम्पल आप लोग डेली लाइफ में ऑलरेडी लिख सकते हो, ठीक है। सो इसको लेमन वाटर भी लिख लो, किसी भी प्रोपोर्शन में, फिक्स प्रोपोर्शन की जरूरत नहीं है, ठीक है। और एक बात और ध्यान देना, इसको हम लोग फिजिकली अलग कर सकते हैं, फिजिकली हम लोग इसको फिजिकल मेथड से अलग-अलग कर सकते हैं, ठीक है। सो Mixture मतलब क्या होता है, दो सब्सटेंस किसी भी प्रोपोर्शन में जब कंबाइन हो जाते हैं तो जो नया प्रोडक्ट फॉर्म होता है उसको बोलते हैं Mixture. जैसे आप लोगों ने क्या लिया, आप लोगों ने मान लो वाटर ले लिया और वाटर में आप लोगों ने सॉल्ट डाल दिया, आप लोगों ने वाटर ले लिया और वाटर में मान लो आप लोगों ने शुगर डाल दिया, तो जो भी नया प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट क्या बनेगा, वो प्रोडक्ट बनेगा कुछ तो Mixture बनेगा। क्या बनेगा, कुछ तो Mixture बनेगा। सो ज़रूरी नहीं है कि वाटर इतना लो, शुगर उतना लो तो ही Mixture बनेगा, वाटर उतना लो, सॉल्ट उतना लो तो ही Mixture बनेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं। किसी भी प्रोपोर्शन में रहने दो, वो जब मिक्स हो जाएंगे तो वो क्या बन जाएंगे, वो बन जाएंगे Mixture. आ जाइए अब होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस में डिस्टिंग्विश कर लेते हैं। सो, देखिए homogeneous mixture, heterogeneous mixture, pure substance क्या है, एक होमोजीनियस Mixture है। कैसे है अभी बता देता हूं, ध्यान से देखिए। होमो मतलब समझ लो, होमो मतलब होता है सेम, हेट्रो मतलब समझ लो, हेट्रो मतलब होता है डिफरेंट, जीनियस मतलब फेज, फेज मतलब स्टेट, सॉलिड लिक्विड गैस वो वाला, ठीक है। और ये भी क्या होता है, ये इसका मतलब भी होता है फेज, दोनों जीनियस ही तो है। और इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब भी होता है स्टेट, सॉलिड लिक्विड गैस, ठीक है। अब बस अब काम हो गया है। मुझे बताओ ये सारे एग्जाम्पल, मतलब ये जो तीनों लिखा है उन सबसे पहले मैं एग्जाम्पल डायरेक्ट आता हूँ। आप लोगों ने वाटर लिया और वाटर में शुगर को मिला है, वाटर लिया और वाटर में शुगर को मिला है। अब घोलते जा रहे हो water plus sugar, water plus sugar, water plus sugar. आधे घंटे ऐसे उसको हिलाने के बाद, आधे घंटे शेक करने के बाद आप लोगों को ये दिखेगा क्या कि इसमें क्या है, उसमें शुगर आप लोग को ऐसा सेपरेटली दिखेगा कि शुगर अलग अलग है, वाटर अलग अलग है, ऐसा सेपरेट दिखेगा? ऐसा सेपरेट नहीं दिखेगा। एग्जाम्पल चेंज करते हैं, वाटर लिया और वाटर में हम लोगों ने लकड़ी मिलाई, लकड़ी वुड, वुड, ठीक है, वाटर लिया और वाटर में लकड़ी मिलाई, हम लोग कितना भी मिक्स करें वो दोनों मिक्स होंगे क्या? कभी भी मिक्स नहीं होने वाले। उसमें हम लोग लकड़ी को अलग देख सकते हैं और वाटर को अलग देख सकते हैं, हम लोग को अलग अलग दिख रहा है ना, एक सेपरेट सेपरेट बाउंड्री दिख रही है कि लकड़ी अलग है, वुड अलग है और वाटर अलग है। लेकिन शुगर और वाटर में ऐसा नहीं हो रहा था। जब हम लोगों ने शुगर के साथ वाटर को मिक्स किया था, ठीक है, वाटर के साथ शुगर को मिक्स किया था, तब ऐसा नहीं हो रहा था, तब हम लोग को वो पूरा एक ही नजर आता, सेम फेज में नजर आ रहे थे। लेकिन जो हम लोगों ने sol, uh, sugar, sorry water plus wood लिया, उसमें हम लोगों को वाटर तो लिक्विड दिख रहा था और जो वुड लिया था वो हम लोग को अभी भी सॉलिड ही दिख रहा है, यानी कि उनका फेज अभी भी अलग-अलग ही है। और जो वाटर प्लस शुगर लिया था वो कैसा, उनका फेज अभी भी सेम ही है। बोलो समझ में आया? सो वाटर प्लस शुगर किसका एग्जांपल हो गया? होमोजीनियस Mixture का। होमो मतलब सेम, सेम फेज में। वाटर लिया, वाटर स्टार्टिंग में कैसा था? वाटर स्टार्टिंग में था लिक्विड। वाटर स्टार्टिंग में कैसा था? वाटर स्टार्टिंग में लिक्विड था, ठीक है। और शुगर कैसा था? शुगर स्टार्टिंग में सॉलिड था। लेकिन जब हम लोगों ने दोनों को मिक्स किया तो दोनों हम लोग को सेम फेज में हो गए ना, दोनों किसमें हो गए? दोनों सेम फेज में हो गए, ठीक है, दोनों सेम फेज में हो गए। लेकिन शुगर और इसमें water plus wood, water plus wood में कैसा हुआ? वाटर हम लोग वाटर प्लस वुड में देखो, वाटर क्या लिया था? वाटर लिया था लिक्विड, लिक्विड, और वुड क्या लिया था? वुड लिया था सॉलिड। और यहाँ पर जब हम लोगों को मिक्स किया तो दोनों कैसे रहे? दोनों डिफरेंट फेज में रहे, डिफरेंट फेज में रहे। तो ये कौन सा है? ये हेट्रोजीनियस Mixture है। ये कौन सा है? ये हेट्रोजीनियस Mixture है। अभी इसका जो लिखा हुआ है ये पढ़ लो, substances are completely mixed together. एक ऐसे सब्सटेंस जो कंप्लीटली एक दूसरे में मिक्स हो चुके हैं, जो कैसे एक दूसरे में कंप्लीटली मिक्स हो चुके हैं। Heterogeneous mixture, substances remain separate. अब देखो यहाँ पर वाटर और वुड में हम लोग को सेपरेट दिख रहा था, लेकिन इसमें कैसा था? इसमें हम लोग को लग रहा था वाटर और जो शुगर है वो कंप्लीटली मिक्स हो चुके हैं। Second, there is no visible boundary of separation. Water और शुगर में हम लोग को कोई भी ऐसा सेपरेशन बाउंड्री दिख रहा था क्या? नहीं दिख रहा था। लेकिन वाटर और वुड में हम लोग को एक सेपरेशन बाउंड्री दिख रहा है। There is a visible boundary of separation, visible boundary, boundary यहाँ पर हम लोग को दिख रहा है। थर्ड वाला देखो, its particle can not be seen by naked eye. हम लोग उसको जब मिक्स कर देंगे तो हम लोग को शुगर के जो पार्टिकल्स हैं वो अपनी खुली आंखों से दिखेंगे क्या? नहीं दिखेंगे। लेकिन इसको जब हम लोग कितना भी मिक्स करें, वाटर और वुड को कितना भी मिक्स करें, दस साल तक मिक्स करते रहें तो भी हम लोगों को दिखेगा कि ये वाटर का पार्टिकल है, वो जो है वो वुड का पार्टिकल है, ठीक है, ऐसा हम लोग को दिखेगा। सो यहाँ पर एग्जांपल देख लो, वाटर और sugar, water plus salt, sugar sand, sugar plus sand, उसको भी कितना मिक्स कर लो कुछ नहीं होगा। वाटर और ऑयल, वाटर और ऑयल भले से दोनों लिक्विड है, देखो जरूरी नहीं है कि दो सेम अलग-अलग स्टेट को मिलाकर ये Mixture बनाया जाए। ये दे-, देखो वाटर भी लिक्विड है और ऑयल भी लिक्विड है, दोनों को मिलाया तो भी वो मिक्स नहीं हुए, दोनों में अभी तक सेपरे-, सेपरेट जो बाउंड्री है सेपरेशन का वो दिख रहा है। अगर हम लोग वाटर लेते, मिल्क लेते, दोनों लिक्विड को मिलाते तो वो होमोजीनियस Mixture होता, लेकिन इसमें जो मिला रहे हैं वो कौन सा है, वो हेट्रोजीनियस Mixture है। बोले समझ में आया? ये समझ में आया? आई होप आपको ये समझ में आ गया। अब देखो एयर, एयर क्या है? एयर भी Mixture है। एयर भी क्या है? एयर भी Mixture है। एयर में कौन कौन से कार्बन डाइऑक्साइड होता है, ऑक्सीजन होता है, नाइट्रोजन होता है, वो तीनों ऐसे ही सब, आ, क्या बोलते हैं, मिक्स हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं। वो कौन सा है? वो होमोजीनियस है, सब, सब सेम फेज में ही दिखते हैं ना, सब सेम फेज में ही दिखते हैं। बोलो आई होप आपको होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस में क्या डिफरेंस होता है वो क्लियरली कंफर्म हुआ होगा। बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स भी दिए हैं, ठीक है।
बोलो समझ में आया होमोजेनियस और हेट्रोजीनियस क्या होता है? So thank you so much मेरे साथ यहाँ तक जुड़ने के लिए। यहाँ पर हम लोगों ने जो कंफर्म किया था वो हम लोगों ने पढ़ लिए। Thank you so much. अभी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.